पिछले वीडियो में हम लोगों ने 15 डिग्री पढ़ा था, तो ये टॉपिक जो है 15 डिग्री, ये स-, आपका, अ, कहते हैं 75 डिग्री, ये 15 डिग्री से कनेक्टेड है। किस तरह कनेक्टेड है वो आपको बता रहा हूँ। अगर आप 90 डिग्री में 15 डिग्री माइनस करते हैं तो यह आएगा आपका 75 डिग्री। तो अगर आपसे 75 डिग्री की वैल्यू निकालने की बात की जा रही है तो उसको आप क्या लिख सकते हैं, उसको आप लिख सकते हैं 90 डिग्री माइनस 15 डिग्री। चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। Sine 75 degree, sine 75 degree हमको अगर निकालना है तो हम लोग उसको क्या लिख देंगे, साइन 90 डिग्री माइनस 15 डिग्री। और ये चीज़ क्या है, ये चीज़ है आपका 90 डिग्री माइनस थीटा। तो साइन 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है आपका, साइन 90 डिग्री माइनस थीटा होता है आपका कॉस थीटा। तो ये क्या आ जाएगा आपका कॉस 15 डिग्री, कॉस 15 डिग्री। अब जैसा हम लोगों ने पहले कॉस 15 डिग्री को निकाला था, 15 डिग्री को तो कैसे निकाला था हम लोगों ने, cos 45 minus 30 degree, cos A minus B. Cos A minus B का फॉर्मूला दोस्तों क्या होता है, cos A minus B is equal to क्या होता है दोस्तों, cos A into cos B plus sine A into sine B. ये फर्दर आ जाएगा आपका, यहां पर 45 डिग्री ए है और 30 डिग्री बी है, तो ये क्या आ जाएगा आपका cos 45 degree into cos 30 degree plus sine 45 degree into sine 30 degree. Cos 45 degree की वैल्यू होती है 1 upon root two, cos 30 degree root three upon two plus sine 45 degree is also 1 upon root two, sine 30 degree 1 by two. Root three into one root three हो जाएगा, upon two into root two, two root two हो जाएगा, प्लस वन इंटू वन वन और अपॉन में आ जाएगा आपका टू रूट टू, जो कि फर्दर सॉल्व करने पे क्या आ जाएगा आपका root three plus one upon Two root two. तो दोस्तों इस तरीके से हम लोगों का साइन 75 डिग्री क्या आया, root three plus one upon two root two हो गया।